हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं कोई है कोई यहाँ पे कोई भी तू नहीं है निखिल एसीपी सर का मूड कैसा है बहुत कराब है क्या क्या वाँ कोई सरी बात करनी है हाँ मुझे ना थोड़ा इंपोर्टन काम है बीस तारी को चुट्टी ची चुट्टी हाँ एसीपी सर से गलती से भी चुट्टी की बात मत करना वना सारा गुस्सा तेरे पर उतर जाएगा अचा ठीक है एसीपी सर को रहने देते हैं अबजी सर से मांग दो वाँ परे अबजी सर से सपने में भी चुट्टी की बात मत करना क्यूं? चुट्टी लेने वालों से सक नफरत करते हैं वो तुमसे पहले भी कोई चुट्टी मांगने कया था और उसके हमें उशाग ले चुट्टी करते हैं लेके तुम मत गवरो, है हो ना क्या बात है? कामडाम नहीं है? क्या कुसर पसर चल रही है? कुछ नहीं सर मुझे छुट्टी उट्टी कुछ भी नहींचेये सर मैं यहां पर काम करणो ठीक हो सर छुट्टी इससे चहीं है छुट्टी सर, पंकाज को छुट्टी चहिए सर नई सर ये निखिल मुझे फसा रहा। मुझे चुट्टी नहीं चाहिए सर मैं यहां पर काम करूँ टीक उतर तुम्हें चुट्टी चाहिए किस बात के लिए चुट्टी चाहिए सर एक्चली प्रॉब्लम क्या ना मेरी दीदी और जीजुना घ्रह प्रवेश कर रहे हैं आप लोग प्लीज रूर आईएगा ट्वेटिएथ को ठीक है हम लोग चले जाएंगे और तुम्हें तो चुट्टी चाहिए नहीं ते काम करो हमारे हिस्से का काम भी तुम्ही कर ले ने ठीक है सर प्लीज छुट्टी दे दिजे ना सर अभी अभी तो कह रहे थे कि तुम्हें चुट्टी नहीं चाहिए अब छुट्टी चाहिए क्या करें छुट्टी दे दे इसे जो ठीक है, टांक यू सो मज़ सर, सर, मैं ना, अपनी चुटी का पूरा जो प्लीज मेरी सहली का ढूलीजिये, वो अचानक लापता हो गई है एक मिनिट, एक मिनिट, आई या, बैठिये, बैठिये, निखिल, पानी लेकर आँ सर, मेरी सहली जोई, कल से ना, वो मेरा फोन उठा रही है एक मिनिट, एक मिनिट, शान्त हो जाईए पहले, शान्त हो जाईए और ना, मेरे सेमेस का जवाब दे रही है, उसके गार गई थी, तो दर्वादा भी बनता आप तो जानते ही हैं, आज कल कैसे कैसे जुन मोरे लड़कियों पर आप गबराएए मताम, आपकी सहली को जरूर डोंडेंगे आपने उसके आफिस में बता किया? उसको मेरा आफिस एक ही है, आज वो काम पर भी नहीं आई है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कोई आपमी किसी जरूरी काम से शेर चोड़कर बाहर चला जाता है तो ऐसे ही अच्छानक जुई कहीं गई होगी अगर ऐसा होता है तो वो मुझे जरूर बता के जाती अच्छा, जुई कहां रेती है, उसका एड्रिस है तुमारे पास? ये सर्व अच्छा खुला है? अगर सर, इच्छा ने तो बताया था कि जुई के घर का दरौ़जा बाहर सबनता मैं भी वही सोचना हूँ सर, जुई की गाड़ी भी बाहर में खड़ी है सर के अंदर को यह और तो नहीं है? उसकता है, अंदर चल के देखते हैं, चौका ने रहना सर किसी के चलने के आवाज आए? आवाज सुना ही तो दी श्याग आवाज इस गमरे से रही है सर अवाज यहाँ से आ रही है कौन अंदर बाहर निकलो कौन ठोक रहा है तर्वाजा चुपचा भार नितलो ने तो द tart दोड कर अंदर उघाँ गा तोडना मत तोडना मत चलत ओओ हमें हमें मतमानना हमने कुछ नहीं किया है हाप लोग कौन है हम लोग जोही के रिष्टाब है उसे मिलने आय ते वो घर पे मिली नहीं इसी भीच आप लोग आगे तो हम लोग बातरूम में चिप गहते हैं देखे गवराई इमत हम लोग CID से हैं आरम से हैं अच्छा आप लोग CID से हैं जी है हम लोग जुई के बरे में बहुत चिंतित हैं फोन लगा रहो तो फोन नहीं लगता आफिस में भी नहीं है आप लोग को कुछ ख़बर मिली उसकी नहीं हम लोग को उसे ढूंड रहे हैं आप लोग उने इस घर का दर्वाज़ा डूबरी के चाबी से खुला है जी हाँ जुई के माता पिता कहा है वो तो सिंगापूर में है उसकी जिम्मेदारी हम पर सौंप गयते हम क्या जवाब देंगे उने हम बहुत जल्द जुई को ढूड निकालेंगे कबराई हमन्त विनित निकल गर के तलाशी लो देखो कुछ मिलता है कि यह जुई इसका किसी के साद कोई जगडा किसी से कोई नहीं सर ऐसी तो कोई बात नहीं थी वैसे बहुत प्यारी बच्ची है वो जुई' इससे पहले अभा इस तरह से बना बताय कहर छोड की कहीं गई थी नहीं-नहीं बिलकुल नहीं इसी उखेर जिम्मेदारा नाहर कते हैं वो कभी करती ही देए साभ आपनेट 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 हम नहीं यह देखिए सर होटल आनन विहार के बेंज जुही के नाम पर होटल आनन विहार इसी शेहर में जुही का घर है फिर इसी शेहर में ठेरने की क्या जोद पड़ी तर वो सकता है किसी ओफिस के काम से रुकियो कोई कॉन्फेरेंस या कोई मीटिंग दाल में कुछ काला है जुही के आफिस और इस होटल आनन विहार में चल के पता करते है हाँ मैं खुद तुम्हें फोन करूँ है ठीक है जी कहिए किसे मिलना आपको हम लोग CID से हैं CID किसी का खून हो गया क्या जब तक लाश ने मिल जाती हमें कहना मुश्किल है कि फोन हुआ या नहीं किसकी लाश ढून रहे हैं आप लोग तलाश नहीं, तलाल हमें एक जीती जागती लड़की की तलाश है जो आपकी के ईफिस में काम करती है जुही नाम है उसका जुही? क्या हुए उसे? आज तो वो उफिस भी नहीं आई वो लापता है, क्या आपको कुछ मालूम है कि कहां गई होगी वो? नहीं सर उसने कुछ बताया नहीं चाज जोई आफिस आई नहीं तो आपने पता करने के कोशिश नहीं की कि क्या हुआ उसे है दरसल सर वो पिछले कुछ मेनों से मेने में दो-तिन चुटी ले ही लेती थी आज भी वो नहीं आई इसलिए मुझे लगा फिर से उसने अनओफिशल चुटी ले ली होगी आपको कुछ अंदाजा है कि उसने चुट्या लेना क्यों शुरू कर दिया पता नहीं उसने कुछ बताया नहीं सर कोई खास बात जो आपको लगता है कि हमें बताना जरूरी है खास बात सर दर असल मैं खुद बहुत परिशान हूँ मेरी ओफिस से पचास लाव रुपे चोरी हो गए पचास लाव रुपे जी कहां रखे था आपनी पैसे मेरे कैबिन के लॉकर में कहां आपका कैबिन आई सर अरे एक हफ्ते पहले मैंने खुद अपने नाम से यह पे कमरा बुक करवाया और आप कह रहे है कि कमरा ही नहीं मेरे नाम पे सर आप मेरी बाद समझने की कोशिश कीचा आपके नम से मारे कोई भी रजर्वेशन नहीं है अब समझ रहा हूं मैं समझी अपने रेकॉर्स अचेक करो और मेरा नाम चेक करो ज़रूर बुकिंग होगी सर रिजर्वेशन के बुकिंग अपने किसे कर आई थी कुछ याद है आपको अब इनके नाम भी याद रखो आ आरती आरती नाम सा उसका सर आरती तो अच चुटी पर है अरे वो चुटी पर तो तुम भी चुटी पर चली जाओ और मुझे भी चुटी पर भेज दो देखो कुछ भी करो मेरे नाम का कमरा मुझे यह यह पे चाहिए बस देखिए अभी तो कोई कम्रा खाली निया आपको शाम तक इंजार करना पड़ेगा शाम तक शाम तक न तुम्हारा यह होटल यहां पे नहीं रहेगा समझी जानती नहीं हो कौन मैं मेरी पोच बॉच बॉच नीचे तक है नीचे तक श्कीज मी प्लीज अब आप मत बुलीगा कि आपने भी रिजर्वेशन कर रहा है था मैं अपको अब ही बता दू कि हमारे होटल में सारे रूम्स अल्रेडी बुग्ट है यह निया आपको गलत फैमी हुई हमें कोई कमरा उम्रा नहीं चाहिए हम लोग CID से है CID? सौरी कल्ती होगी इस लड़की को पहचा जानती है यह पy आई थी है हाँ यह तो हमारी regular customer है कई बार आ आई है यह पर कई बार आई है? आखनी बार कब आई ते हैं आखनी बार झाए ती कॉन कर दो और भी था? आई तो अकेली थी पर कोई उन से मिलने आया था कौन? कौन आया था? गेस्ट का नाम में भी आपको नहीं बता सकते हैं हमारा सिस्टम डाउन है ठीक है आप यह मेरा कार्ड डख लीजे जैसे ही आपको बता चले मुझे फॉरण फॉन कीजेगा, ओके? जी थांक्यू आहिए सर यह है वलोकर अरे यह तो एलेक्ट्रोनिक तीजोरी है यह चावी से नहीं पासवर्ट से खुलता है जी हां सर मैंने भी यही सोचा था कि यह सबसे अच्छा सेफ रहेगा लेकिन देखिए ना चूर इसमें भी सेंध मार गया तो आपका पासवर्ट आपके अलवा कोई और भी जानता था? नहीं, मेरे अलवा किसी को नहीं पता आपके अकॉंटेंट को भी पता नहीं था? नहीं, सर अकॉंटेंट शुड़ी है, मेरे परिवार वलों को भी इसके पासवर्ट के बारे में नहीं मालो तीजोरी के साथ कोई चेडशाड या तोड़ने की कोशिश नहीं की है मतलब चोर ने पासवर्ट के साथ यह तीजोरी खोला है सर, हो सकता है चोड़ने कई बर तुक्का मारा हो, सही बैठ के हो? नहीं, सर, मेरे पासवर्ट इतना मुश्किल है कि तुक्य से यह खुली नहीं सकता अच्छा आपका यह CCTV कामरा चल रहा है? यह कैमरा यहां कहां से आया सर? कहां से हैं मतलब? यह कैमरा आपने नहीं लगवाया? नहीं सर, यह कैमरा मैंने नहीं लगवाया आपके कैमिन में कोई कैमरा लगा के जाता और आपको पता नहीं चला सर, मैं खुद भी यही सोच रहा हूँ कि मेरी अब तक इस पर नजर क्यू नहीं पड़ी और पता नहीं कितने दिनों से यह कैमरा लगा होगा यहां सर, यह कैमरा जरूर चोडने ही लगवाया होगा देखे ना सर, ऐसी तगा लगाया होगा है जहां से एक तिजोरी साफ दिखाई दे और अगर कोई इसमें पासवर्ट डाले तो वो भी साफ देख जाए और इस कैबिन के अंदर कैमरा लगाने का काम किसी अंदर वाले काही है मिनित, कैबिन की तलाशी लो सर्थ हावल इदेखी सर यह ट्रांसमेटर शैद सर यह केमरे का है क्याफी हाइफ्रीक्वेंसि वाला है यह ट्रांसमेटर मधड़ो कई दूर बैठके इस कैमरे के जठ एहा का नजारा तेख रहा है यह काम करू towel यह काम नहें कालो इस दुकान से ये कैमरा खरीदा गया है, वहीं से उस खरीदार के बारे में पता चलेगा. आईए, सराइए, बोलिए, क्या चाहिए? कुछ ने. कुछ ने? तो क्या सिर्फ आप देखने के लिए एंस? देखने ने, कुछ दिखाने है. कैमरा आप एक दुकान से खरीदा गया था? अरे हाँ, आपने खरीदा था? क्या हुआ? कैमरा काम नहीं कर रहा है? अच्छ अच्छ इसी लिए आए हैं आप? अरे भाई साब थोड़ा लगाम लगाईजे. सवाल भी खुद पूछे जा रहे हैं, जवाब भी खुद दिये जा रहे हैं. हम लोग CID से. CID? सर, हमसे कुछ गड़वड हुई है क्या? अगर गड़वड नहीं होती तो हम लोग यहां पे क्यों आते हैं? ज़र यह बताईए कि यह कैमरा किसने खरीदा था? और कब? सर, एक मिनिट सर, प्लीप. सर, यह कैमरा किसी अंकुष सागर ने, 25 फरवरी को खरीदा था. पैसे नकद में दिये थे इस अंकुष सागर ने या फिर ख्रेट कार्ड इस्तमाल किया था? सर, डेविट कार्ड का इस्तमाल किया था. डेविट कार्ड? ट्रैंजक्शन स्लिप तो होगी न आपके पार? हाँ सर. ज़र दीजिये ब्लीज. इस बैंक से पता चलेगा कि यह अंकुष सागर रहता कहा है? अंकुष? है कोन है अंकुष? जुई के आफिस वाली इसके बारे में कुछ नहीं जानते ना? उसकी सबसे अच्छी सहली रिच्चा. ये भी उसके बारे में नहीं जानती. पंकड, ये बैंक से कुछ पता चला अंकुष के बारे में? सर, निकल गया पता का निकले. वो आता ही होगा. सर, मुझे लगता है ये अंकुष जुई का कोई खास फ्रेंड है. और ये पचास लाख रुपए की चोरी की प्लानिंग दोनों ने साथ में मिलके की है. हलो? हाँ, बूल राओ? ओ, है रेजिस्टर में ना? ठीक है, थैंकू बेरी माइच. सर, होटल आनंद यार से फोन था, जिसके बिल मिलेते हैं, जुई के घर से. सो, क्या पता चला? सर, ये जुई जब भी उस होटल में रुखती थी, ये अंकुष उसे मिलने जाता था वहाँ पे. ओ, चाहाँ. सर, सर, बैंक से अंकुष के घर का एड्रेस मिल गया है, सर. सर, उसका घर सुस्वागतम नगर में, सुस्वागतम नगर. सुस्वागतम नगर? तो फिर इस अंकुष से जाकर मिलना पड़ेगा? सुस्वागतम नगर में, सुस्वागतम नगर. कौन हो सकता है, कहीं जुई तो नहीं आप लोग को दोस्स थे तुमारे, तुम्हारा जनम दिन मनाने है एक ँर्पी मेरा जनम दिन तो हो चुका है फिर फिर कौन दोस्तो कैसे दोस्त, हां, मैं तो आपलों को जानता तक नहीं हूँ आपके नए दोस्का नाम C.I.D. है, मैं इंक्स्पेक्टर दया, यह इंक्स्पेक्टर भी नीद. कहिए क्या बात है, सर? वो पैसे कहा है, जो तुमने दीपक के कैविन से चुराया है. किस पैसे की बात कर रहे हैं आप लोग? मैंने दीपक की कैविन से कोई पैसे नहीं चुर जाया है. अच्छा, दुने, करके तलाशी लो. तलाशी? अरे, अरे, अब देखिए, देखिए, तलाशी ये, ये क्या कर रहे हैं आप लोग? देखिए, ये गलत बात है. आप इस तरह किसी शरीफ नागरिक को परिशान नहीं कर सकते. अगर आप इतने ही शरीफ नागरिक है, तो आपने ये कैमरा क्यों खरीदा? वहाँ ये कैमरा तो मैंने ही खरीदा था, लेकिन ये आपको कहां से मिला? दीपक के तिजोरी के पास लगा था ये. ये वहाँ कैसे पहुचा? अब वो तो आप ही बताएंगे? मैं कैसे बताऊंगा? ये तो हो पाप. सर, हर जगा देख लिया पैसे कहीं भी नहीं मिले. देखा, पैसे नहीं मिले ना? खर ये मैंने तो पहले ही कहा था, आप खाम खाम मुझे पश्रक कर रहे हैं. देख, सच-सच बता, पैसे कहा हैं? वरना जितने प्यार से सवाल पूछ रहा हो भी, आगे इतनी शराफत की उमीद मत करना मुझसे. आप मुझे धंकी दे रहे हैं, हाँ? मैं और जुही एक दूसरे से प्यार करते हैं. हमारे घरवालों को ये रिष्टा मन्जूर नहीं था. इसलिए तुम दोनों ने प्लाइन बनाया है कि क्यों न बहुत सारे पैसे चुराए जाएं और इस बैमानी के दौलत से नहीं जिन्दगी शुरू करते हैं. हाँ, यही प्लान था. मैं लगता है कि जुही की नियत पलड़ गई. वो पैसे चुरा कर मेरे पास आने की बज़ाए फरार हो गई. कवा मिलने वाले थे जुही से? ना तुर के होटल ब्लैक माउंटेन में पर ना तो वह वहाँ पहुची और ना ही इसका फोन लग रहा है. इसका मतब या तो पचास लाग रुपए के चकाचान के आगे जुही का प्यार फीका फड़ गया या फिर किसी और ने इन पैसों के लिए जुही को किड्नाप कर लिया. और अब उसकी जान खत्रे में है. यह तुम मैंने सोचा भी नहीं था. क्या जुए की गाड़ी मिल गई है? कहां है? क्या जुए कि अपर जी कही है? आपको गाड़ी बेचनी है या खरीद नहीं? नहीं हमें कार बेचनी है और नहीं खरीद नहीं है. अम C.I.D. से. C.I.D.? क्या बात है? इस फोटो को देखिए. इस लड़की की तलाश है में. क्या यह लड़की आपके बास आई थी? हां, अपनी गाड़ी बेचने आई थी है. गाड़ी बेचने? हां, उसने हमें अपनी गाड़ी दी और बदले में मुझसे दसदार उपे नकत और एक पुरानी गाड़ी लेकर चली गहीं. बड़ी समझदार है यह जूई. जैसे उसे लगाया कि हम गाड़ी के जर्य उस तक पहुंच जाएंगे तो उसने गाड़ी बदल दी है. यह जूई की गाड़ी देख सकते हैं? हाँ, यह रही है. जो रहा, चेक कर दो. लेकिन आपको गाड़ी में पुछी नहीं मिले है. क्योंकि गाड़ी देने से पहले उसने सारा समा निकाल लिया था. अच्छा आप हमें उस गाड़ी का नंबर दे सकते हैं जो आपने जूई को बेची है. जी. अलो, क्या? जूई की गाड़ी अब तक टोल आके से नहीं गुजरी. तुम नजा रखना. जैसे ही उसकी गाड़ी दिखाई दे हमें तुरान दिन फॉम करो. तानी विनीत, ऐसा क्यों लग रहा है कि जूई किसी बहुत-बड़ी मुसीबत में है? अगर सर्च, जूई तो खुद पैसे लेके फरार है. अपनी गाड़ी भी बदल दी ताकि आम उस तक ना पूच सके. अगर यही तो समझ में नहीं आ रहा है कि वो ऐसा कर क्यो रही है? तोई वज़ा तो जरूर है. जूई की गाड़ी का पता चल गया? कहा पर? Okay, thanks. जूई की गाड़ी का पता चल गया. पफू मोटर मेकानिक के गराज में. लगता है जूई की दूसरी गाड़ी ने बहुत चल्दी जवाब ते दिया. यह अच्छा वकता है उस तक पूँचने का है. यह पपू का गयरेज कहा पता है आथू? यह पपू मेकानिक का है? यह पपू मेकानिक तुम ही हो गया? जी साब, इस इलाके का सबसे बड़ी है मेकानिक. साब, अपकी गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम है क्या? इस फोटो को दियान से देखो. क्या कुछ सम्में पहले यह लड़की तुम्हारे पास आई थी यहां पे गाराज पे गाराज पे? साब, जे लड़की तो कल रात को आई थी, 11 वजे. कल रात को 11 वजे? हाँ साब, मैं गारेज बंकर के जाई रहा था तब तक ही मेम साब आगे मुझसे मदद मांगने के लिए. बोली कि मेरी गाड़ी खराब होगी यह मुझे बाहर गाउं जाना है. फिर? फिर साब, मैंने मैं चेकिया तो गाड़ी में बहुत काम था. तो मैंने बोला आप आसपस किसी होटल में रुक जो, करक्सूब आके गाड़ी ले जाना. और उसने तुम्हारी बात माल ली. साब, और कोई चारा भी तो नहीं था उसके बास. साब बाहर गाउं जाना था, गाड़ी खराब थ तो साब, लेकिन ताजूब की बात है अभी तब गाड़े लेने नहीं आई हुए. उसकी गाड़ी कहाँ पर? यह रही साब. यह उसकी गाड़ी? जी साब. बिनित, गाड़ी को चीतर से चेक करते हैं. लेखते हैं क्या मिलता है? गाड़ी एक दम साफ रहा है. कोई सबूत, कोई सुरा कुछ नहीं छोड़ा उसमें. अच्छा, एक बात बताओ, उसने तुम्हें बताया के वो कहां जाने हाली है? अच्छा कुछ नहीं बताया साब उसमें. अच्छा, यह अकेली थी या फिर उसके साथ भी कोई था? साब अच्छा, यह अच्छा, यह अच्छा, यह तो बता होगा के वो कौन से होटल में ठहरी है? साब, आसपास जादा होटल नहीं है, उन्हें से किसी एक में होगी आप पता कर सकते हैं, साब. टीक है, आसपास के सारे होटल चेक करते हैं. वह जए साब आपकी तोड़ी मदद अच्छा, यह तो आप किसी के तलाच कर रहे हैं? इस फोटो को त्हान से देखिए. जुभी, मैं सर्, पूरा यकीन है, आपको त्हान से देखिए. तंक्यू. ओकि, थाइक्स. बए साब, आप इस फोटो को त्हान से देखो, इस लड़की को देखा हैं? नहीं सर, यह लड कि तो में होटल में ने ये पर बात क्या है मैं CID से इस्पेक्टर साचिन हूँ CID? ये लटकी लापता है मैं इसकी तलाश है अगर इसके बारे में कुछ भी बता चले तो तो तुरांट CID कौन फॉर्म करना हूँ कि जरूर सर पक्काट सर चेके अब लो सर वर आपका सामान करें निजिक रहे आप नायव ने मैं नहीं यहाँ डंग उप्समान करेंगी यह झाहिएडी नहीं ते सुर्वर्color师 नहीं है आयँ ड्यां यहाँ यह थैसरो आपके बिढा है इसके देखिया इस लड़की का नम जूह अपने तलाश है, यहाँ ही थी, आपने देखा है सर्ट? नहीं सर्ट, यहाँ है अवार होड़ा रेनमी यह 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 शुर? यह सर्ट आपको यह कहीं भी दिखाए दे यह इसके बार में कुछ भी बता चले तुरन C.I.D. कुछ पता चले जरूर सर्ट तुरके यह विनित, कुछ पता चले? कुछ पता चले जरूर सर्ट इस तरफ भी किसी को कुछ नहीं बता शर अब सिर्फ एक होटेल बच्छा होटेल ब्लैक माउंटेन हुम् होटल ब्लैक माउंटेन एसीप सर को इंफर्म कर देता हूँ हलो हलो सर अबने सारे होटेल चान मारे कहीं कुछ पता नहीं चला सिर्फ एक ही होटेल बाकी है सरा होटेल ब्लैक माउंटेन सर हाँ जी कही है सर इस लड़की को देखिए क्या ये लड़की आपके ओटल में ठहरी थी नहीं सर सिर्फ मुंडी मतहिला ना इस फोटो को गवर से देखो ठीक से देखो और बताओ क्या ये लड़की यहाँ इस ओटल में ठहरी उई थी पहले सर आप लोग जबरिस्ती गले पड़ है मैंने का ना जुई यहां हमारे होटल में नहीं आई थी उठाओ इसे एक मिट सर मैंने कह के मैंने कब कहा कि इस लड़की का नाम जुई है सर अभी आप ही ने तो कहा था सर कि इस लड़की का नाम जुई है और यह यहां है थेडि थी के नहीं? जे बेलकुल नहीं, हमने ऐसा कुछ नहीं कहा है लेकिन तुम्हें कैसे पता चला कि इस लड़की का नाम जुई है? सर, मैं अपने मन से तू अभी अभी सर ने का यह देखो, क्या है? तीस तरी को, रात को, जुई यहां ही थी, ठहरी थी, ना मैं यहां पर इसकार क्या है? देखो इदर सर, यह वो क्या? वो सर, यह वो क्या? जूट क्यों बला तुम्हें हमसे? सरी जूट नहीं बोलते आप कौन होती है इने, क्यारेक्टर स्रेटिफिकेट देने वाली हां? सर, मैं सुप्रिया हूँ, इनकी पत्नी और मैं इसी होटल के स्टाफ में काम करती है मैंने आप लोगों से कोई जूटनी को ला तीस तारीक के दिन मैं होटल में था इन चुटी पेता सर यह सही कह रहे है चा सही कह रहे है कि तीस तारीको यह जूटी पर नहीं थे अगर यह तीस तारीको जूटी पर नहीं थे तो फिर आपके पती को जुई का नाम कैसे पता है? क्यूंके सरो पहले भी यहाँ आ चुकी है पहले भी यहाँ आ चुकी है? सर, हमारे होटल की जो मालिक है उनकी यह दूर की रिष्टेदार है कौन है तुमारे होटल का मालिक? मैं मैं हूँ इस होटल का मालिक आप आप लोग कॉन है हम लोग जुई के रिष्टेदार है आप इस होटल के मालिक है जी जुई आपके रिष्टेदार है न तीस तारी को वो यहां आपके इस होटल में खेरी थी नहीं, नहीं, उसने हमें कुछ नहीं बताया, कुछ नहीं, क्यों, नहीं नहीं बताया हमें कुछ, हमें तो पता भी नहीं था वो शायद रात को देर से आई होगी, और हम लोग जल्दी सोचाते हैं और इसलिए इनों ने आपके वोटल में आके ठहरती है और आप लोगों को पता तक में चलता है यह बात तो मुझे भी समझ में नहीं आ रही है हाँ वैसे हम भी थोड़ा-थोड़ा समझने लगे हैं हम आपकी जगह उसरात जूड़ी पर कौन था? जल्दी हाँ जल्दी हाँ आज सकते अधकी आपने बुलाए तुमान झाए नहीं बाद बता जैये लड़की तुमारे होटल में ठेहरी थी तीस तारी को रात को जी सर तीस तारी की रात को इसलप्री ने हमारे होटल में चेक-इंग car अगले दिन सुभह जब मैं इनके कमरे में गया तो देखा कि दरवाजा खुला हुआ है ये लड़की वहाँ है ही नहीं अरे तो तो ये बात तुमने पहले क्यों नहीं बता ही मैं मैं डर गया था मुझे लगा कि सब मुझे डांटेंगे क्योंकि मैंने इस गेस्ट की एंट्री करवाई थी और ये बीना पैसे दिये चली गई थी इसलिए मैंने ये बात सबसे छुपा ले इस लड़की का सामान कहा है सामान उसी कमरे में है सर चलो कमरा दिखाओ उसका आई सर ये है कमरा जुई कब आगए तो इसके अंदर का सामान कहा है सर मैंने सारा सामान निकाल के कबड में रख दिया क्या क्यों मुझे लगा जुई जी आएंगी तो सामान ले जाएंगी अच्छा तो जब जुई वापस लोट आएगी तो उससे तुम सामान दे दो गए है सचर तर चेक करो सर और ये किस ने कहा तुमें सामान कबड में रखने के लिए किस ने कहा सर मैंने सोचा कि वो सर इस बैक में से निकाले हुए सामान में सिर्फ ये कपड़ी बढ़ कुछ भी ने से यही था है कमरा तो बहुत अच्छी तरह से साफ किया है आया ना सर मारे कौड इतने सारे पैसे जुही के सर लगता ये वही पैसे है जो जुही ओफिस से चोरी करके भागी थी क्यों अब तो आप दोनों यही कोगे ना कि तुम्हें पता ही नहीं था ये सब क्या हो रहा है तुम्हारे ओटल में हैं क्यों सर सर हम तो खुद हैरान है सर हमने इन लोगों के कंदे पर ओटल के जिमेदारी थोड़ी थी पता नहीं ये लिए कैसे होटल चलाते हैं और ये पैसे ये जुई के पैसे इसका क्या इसका क्या कहना है आपको सर जुई चोरी कर ही नहीं सकती जुई ने चोरी की है ये पैसे लेकर वो अंकुष के साथ भागने वाली थी लेकिन उसने इन पैस को के लिए अंकुष को भी धोका दे थिया नहीं सर नहीं नहीं आपको जरूर कोई गलत वैम ही हुई है सर जोही चोडी नहीं कर सकती सर वो किसी को धोका नहीं दे सकती हूँ तो बहुत अच्छी सीधी बच्ची थी सर हाँ सर मुझे बहुत डर लग रहा है कहीं उसे कुछ हो ना गया हो कुपया करके आप उसे ढूड़िये पता नहीं वो किस हाल में होगी अगर जोही को कुछ हुआ है और जो भी आपके होटल में हो रहा है इसके पीछे आप ही के होटल के किसी आदमी का हाथ है समझें आप ही के होटल के आदमी का हाथ है सर आपके पास कोई सबूत जो आप सबूत चाहिए सबूत चाहिए मिलेगा सचिन विनित इस होटल का कोना कोना चान मारो एक-एक कम्रे की तलाशी लोग, एक-एक कम्रे की सबूत चाहिए सर, हाँ पोड़ल कहके कम्रा चान माला सर, कहीं कोई गड़ नहीं कहीं कुछ में नहीं मिला तुरी जुही गई कहा क्या हुआ है उसके साथ सर कहीं जुही को काम करो तीस तारी को इस होटल में जितने भी कस्टमर्स आए सब की कुंडली निकालो और इस होटल के आसपस का जो भी इलाका है अच्छी तरह से चान मारो कुछ ना कुछ तो ज़रूर मिलेगा विलीज, एक काम कर तुम इस तरफ देखो, मैं तर देखता जब से विनीथ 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 व्माइ गाड ये तो जुई की लाश है बचारी मिली भी तो किस हाल में विनीथ, हमने काफी देर कर दिये लेकिन सर ये जुई की लाश यहां इस तलाब के किनारे कैसे पहुच के विनीथ इसके पैरों पे वो रसी का निशान इसका मतलब खुनी ने इसे रसी से बांद कर पथर के जरिये इस तलाब में डुबया होगा और जैसे ही रसी खुल गई पानी के उपर आगई है और बहती हुई इस जिनारे तक पहुच कई यह देखिए सर कितनी बेरहमी से इसका गला काटकर इसकी जान ली है खुनी में उनिक मुझे लगता है जुई का खुन उस रंदीप ने किया होगा ऐसे भी वह आदमी मुझे लड़ा लग रह था गा सर ऐसा लग रहा था कि यह रंदीप हमसे कुछ छिपा रहा है लेकिन अगर रंदीप ने इसका खुन किया है तो अकेले तो किया नहीं होगा इसके साथ और भी लोग शामिल होगे तो यह किसका नंबर है हेलो, इंस्पेक्टर सचिन बोल रहा हूँ? आप कौन? नमित, हाँ नमित बोली है क्या? आपके पत्नी प्रिती लापता हो गई है? नत्ता हागे सर अपलोग, सर कोई खमर मेले प्रिती की? नहीं सर, सर प्लीज सर आप लोग मेरी पत्नी को ढूंड निका लिए पता नहीं सर वो कहा होगी? किस हालत में होगी? सर मुझे कुछ समझ में नहीं रहा है सर आप लोग प्लीज कुछ कीजिए सर लेके नमित जी, आप हम पर भरोसा रखिए अच्छा आप ये बताईए के प्रिती से आखरी बार फॉन पे बात कितने बज़े वी थी आपकी? कल करीब दोपर के बारा बज़े के असपास उसके बाद मैंने बहुत बार कुछिश किया मगर उसका फॉन लगा ही नहीं सर आप हमें प्रिती का नंबर दीजिए वनीत, मॉबाइल कमपनी से पता करो के इस वक्त प्रिती का मॉबाइल कहां पर है नंबर दीजिए जी, 1833191321 अलो, मैं सी आडी से वनीत पोल रहा हूं मैंने जो आपको अभी नंबर मेसेज किया उसकी लोगेशन ट्रेस करके बताये जल्दी ठीक है सर, प्रिती के मॉबाइल के आखरी लोकेशन होटेल ब्लैक माउंटेन में ट्रेस हुई है सर होटल ब्लैक माउंटेन में है? जी सर मुझे डर है कहींए सर प्रिती का भी वही हाल नहोजाए जो जुई के साथ हुआ था सर जुई? सर कौन जुई? सर क्या हुआ जुई के साथ है? देखे हम प्रिती को ढूड निकालेंगे दपराये मत किसी भी हाल में उसे वापस ले आएंगे सर मगर वो सर अप लोग प्रिती को सही सलामत वापस ले आएंगे आपके लिए ठीक है? चलो वक्त आगया प्लाइन शुरू करने का इस्क्रीज माँ जी कहिए मुझे एक रूम बुक करना है तो फिर आप एकदम सही जगे पे आई है हमारा होटल ब्लाक माउंटिन इस एरिया का सबसे अच्छा होटल है दीजे, एंट्री कर दीजे फिर तो यहां का खाना भी बहुत अच्छा होगा अरे मैडम एक बर आप खा के तो देखिए उंग्लिया चाट दिरे जाएंगी आप चाहे तो हमारे रेस्टराउन में नीचे खा सकती है या फिर अपने रूम में उपर मनवा सकती है नहीं, अभी तो मैं बहुत ठक गई हूँ, कल खाऊंगे ठीक है वैसे एक बात का खयाल रखना क्या? रात को यहां अकेले बाहर मत निकलना क्यों? आपकी होटेल में आत्माय मन राती है नहीं, वो इस राके में जुर्म अचकल बहुत बढ़ गया है तो इसलिए आप रात को बाहर अकेले मत निकलना और अपने कमरे का दरवाजा अच्छे से बंद करके सोना ठीक है, मैं ध्यान रखोंगी वैसे फोन पर मेरी किसी रंदीप से बात हुईती वो तो कहीं दिखने ही रहे जी, वो मेरी पती है, इस होटल के मैनेजर उनकी तबयत कुछ ठीक नहीं है इसलिए आज मैं उनकी जग रिसेप्शन पे हूँ ओके, अभी मैं बहुत थक गई हूँ कल सबै बात करते हैं ओके, गुड़नाइट Mohan, माम को उनका कमरा दिखा दो और उनका समान डग दो आए आए थैंक्यू आए मैम साब इस तरफ आए आए मैम साब इस तरफ चावी शुक्रिया मैं आपको किसी वी चीज़ की ज़ुरत पड़े तो बेफिक्र रूम सर्विस पे फोन कीजी थैंक्यू शुक्रिया शुक्रिया अज की रात एक आम करो तुम होटेल में नज़र अखो मैं तब तक उस रंदीप के घर जा के देखता हूँ सब य्झ ख्तुम पुक्रिया युट युट शोज प्पंब शोजक्रिया अँश कर दो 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 कर तो प्रीती का प्रेसलेट है, लेकिन प्रीती रंदीम के पास क्यों हाय थी, कि युसे भी तो कुछ नहीं हो गया? यह क्या है? स्टोर्रोंग लगता है यह क्यों पतानी साब, मैं भी यह चीक सुनके चौंग गया श्रया, श्रया, श्रया क्यों? वो ललकी, जो एक सो दो नमर में ठहरी होई थी वो उस कमरे में ही होंगी सब, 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 कहां जा रहे हैं सब, सुनिये तो, सब, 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 मेरी बात सुनिये सब, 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 मेरी बात सुनिये सब, सब, सुनिये मेरी बात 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 सब, सुनिये मेरी बात सब, सुनि आप कुछ? मैं जो हूँ सो हूँ, लेकिन अब तुम्हारा खेल ख़त्म हो चुका है खेल कौन सा खेल? कैसा खेल? शेकान मुझे ने बता वो लड़की जो उस कमने पर ठहरी हुई थी कहा है? मुझे ने बता, मैं छुट्टी पर था अगर तुम छुट्टी पर हो, तो इस वाथ होटेल में क्या कर रहे हैं? क्या बत है? यहां इतनी रात को हंगामा क्यों मुझे रखखा है क्योंकि आपके होटेल में जुर्म के बीच बोई जा रहे हैं और खून की फसले काटी जा रहे हैं दो अइचे क्या कह रहे हैं विलकुल सही कह रहा हू है पहले जुही पर अपर प्रीती और अप शाइद अगर लर्की अबियो और फरणलर सफे समर्न। देखे हr मेरे बदitelी किसी का क्वून नहीं कर सकते है किसी का क्वून नहीं कर सकते een आपके आउट हाउस से होकर आ रहा हूं मैं, एक लाश देखिए मैंने वहाँ पर लाश? लाश? ऐसा कैसे हो सकता है? आप छूट कहे रहे हैं छूट में ही सच है यह है चलो, अरे, मुझ चलो कहा ले के चाहरा है अपने? CID Bureau की हवा खिलाने है मुझे नहीं जानता केने से काम नहीं चलेगा समझें? क्या नफरत है तुमारे दिल में लड़कियों के खिलाफ जो एक के बाद ही कुने मारे जा रहा है मैं आप लोगों को और कुछ नहीं बताना चाहता है है आप लोगे काम कीचे मुझे फासी पर लटका दीजे बस पासी तो तुझे होगी ये बता की Shreya कहा है मैंने कहा ना मैं नहीं जानता Shreya कहा है coconut पूरा होटिल सण माल लिया Shreya कई भी नहीं मिलिया क्या क्या तुने श्रेय के साथ मार दिया उसे है मार दिया? मार दिया? लाश का है? जील मैं फेख दिया? तेक छूट मत बोल उस जील को गोता खुरा ने बहुत अच्छी तरीके से चक्कर लिया है वहां लाश नहीं मिली, समझे? यही तो मैं कब से आप लोगों से कह रहा हूँ के मैं नहीं जानता श्रिया कहा है यह से नहीं बताएगा सर सी एडी के साथ खेल खेलने में बहुत मज़ा रहा है ना तुझे इसके साथ पांच मिनटा के लिए छोड़ दीजे सर सब बताएगा यह एक मिनट इस जखम कैसा है यह श्रिया आपके आफिसर उसी ने किया श्रिया ने किया है अभी पता चल जाएगा इधर आओ जब माखुन है क्या यह श्रिया का नाखुन है श्रिया का नाखुन हो ही ने सकता यह तो उस से ही मुझरिम का है जिसके इशारों पर यह नाच रहा है यह आपने क्या किया यह लड़की C.I.D. वाली है क्या कहता पहले पैजान में नहीं आई पिछली बार भी अपने यही किया था जब हम उचुई के गर में गए थे उस लॉकेट को ढूनने जो हमने उसे दिया था शुकर मानो कि वो लॉकेट C.I.D. वालों के हाथ नहीं लगा वरना हम लोग जेल में होते मैं ऐसा कभी नहीं होने दूँगा कि पहले ही इसे खतम कर दूँगा और C.I.D. समझेगी कि खुन रंदीक ने किया है यह लड़की होश में आ गई इससे पहले ही मैं इसका काम पमाम किये देता हूँ रुक जा अरे श्रीया खुन करने निकले थे अच्छा और आप भिसाप दे रही थे उनका तुम दोनों को तो जेल की यातरा करवाते हैं श्रीया श्रीया आप लोग वक्त पर नहीं थे तो यह लोग मुझे बार डाते साथ भागने की कोशिश मत करना वन्ना आपकी उम्र कर लिहास करना भूल जाओ नहीं शर्मानी चाहिए तुम दोनों को पुजा पाट करने के उम्र में भगवान का नाम लेने के उम्र में तुम दोनों खून कर रहे थे जवान लड़कियों के खून बच्छमन से मुझे औरतों से सखत नफरत है खास कर उन औरतों से जो अपना घर दोहर छोड़कर बाहर काम करने जाती है मर्दों के कंधे से कंधा मिलाकर काम करने की चाह में अपनी ग्रहस्ती छोड़ देती है क्या पकवास कर रहा हूँ जितना हक लड़कों को बाहर काम करने का है उतना ही हक लड़कियों कको भी है अगर लड़कियां समाज में कुछbula दिखाना चाहती है अपने पहचान और अपना अस्तित्व बनाना चाहती है तो क्या गलट है? पहचान अस्तित्व एक माँ अपने तीन साल के दूद्ध मुएं बच्चे को उसके शराबी बाप के पास छोड़कर अस्तित्व बनाने निकलती है क्या ये सही है अगर अस्तित्व बनाने का इतना ही शौक था तो शादी क्यों की? क्यों की चादी? और अगर शादी की तो बच्चे को दुनिया में लेकर क्यों आए? एक शराबी बाप के लाद जूते खाने के लिए? किसकी? आप किसकी बात कर रहा है? मैं अपनी बात कर रहा हूँ, अपनी वो बच्चा महीं हूँ हाँ सर, बच्चपन में जब इनकी माँ उनको छोड़कर चली गई थी तब से इनके दिल में हौरतों के प्रती नफरत के बीच बनब रहे थे और ये बड़े-बड़े शहरों में ऐसी लड़कियों की हत्या करते थे जो महत्वा कांक्शी हो, समाज में जिसका कोई नाम हो और अच्छी नौकरी करती हो और आप इनका साथ दे रही थी तो मैं क्या करती सर, मुझे बहुत डर लग रहा था कहिए मुझे भी न मार दे अगर आपको मेलाओं से इतनी ही नफरत है तो इन से शादी क्यों किया आपने क्योंकि ये जान की एक अकेली इस्त्री है जो मेरी भावनाओं को समझती जिसने मेरे बच्पन के दर्द को समझा जाना और मेरा साथ दिया तुम रंदीब, तुमने क्यों साथ दिया इनका तुमारी कौन सी वज़े है पैसे के लिए साथ, पैसे के लिए मेरी मां को कैंसर की वहारी और उनके इलाज के लिए मुझे लाखो रूपे की जरूप इन्होंने मुझे अपने बारे में कभी सवाल मत करना मैंने माना और उनकी कोई भी बात अगर पुलिस या C.I.D. तक पोस्टी है लोग ने हमें भी पापी बना दिया तो वोटल तुमने इसलिए खरीदा ताकि शेहर शेहर भटकना ना पड़े और उस उंसान इलाके में तुम अपने गुनाओं को अंजाम दे सको हां अंजान लड़कियां तो दूर तुमने तो अपने रिष्टेदार जुही को भी नहीं तुमारे दिमाग का इलाज होगा तुम सबको सबको कड़ी से कड़ी सजा होगी कड़ी से कड़ी सजा करद पर दुमारे वाThese devam के वापने तो ऽान अंहानए तो दूर जुममादिस कि औरो तुमारे थान टुमारे जलाज होगी že कि अवार्वेशन एन आर वपने दुमारे रिवशन जसार पतो इलाएं झाल झाल